हेलो वरीबन सब्सक्राइब आज आपाइप एक निव सीरीज दी शिरुवात करन जा रहे आज जिस दे वीच जो भी डेली इंपोर्टेंट करन्ट अफेर होया करेगा वह अपां करया करांगे ठीक है जो भी एक रिपोर्ट आंदिये जो भी आपने लें इंपोर्टेंट करन फेर होएगा वह आपा एक सोटी जी वीडियो तोड़े जी शेयर करया करांगी और उस वीडियो नो देखके जादो ज्यादा तोड़नो इंफर्मेशन मिलेगी जो कि पेपर दे पॉइंट ओफ यूना इंपोर्ट है और इस सीरीज आपनी आज तो शिर्वात कर रहे हैं जी और डेली रहेगी ठीक है चलो जी होन आपा आज पढ़न जा रहे हां ग्लोबल हंगर रिपोर्ट बारे देखो पहला था सब तो पहला यह चीज नों समझो कि ग्लोबल हंगर रिपोर्ट ता की मतलब की है और एदा पारद्दिना रिलेशन की है देखो इना चीज़ा नों इन्डेक्स और रेंकिंग बोल देएं जो की आपने न पुछ भी तुसी मेंनों दास दो कि इन्हों अगर एस रिपोर्ट नों अगर असी पब्लिश करना है तक केड़ी केड़ी पैरामीटर्स देखे जांदे है भी पब्लिश किते जांदे है और एदे विच इंपोर्टेंट फैक्टर की यह है समतों पहला ते यह चीज होनी चाहिए दि क्यों मना कर रहे ने इस करके पेपर दे लिए इंपोर्टेंट हो जांदा है पहला सी रैंकियाद कर सकते हैं लेकिन एस वार की है पेपर दे पॉइंट ओक्रूनल बहुँ जादा इंपोर्टेंट है ताज मैंनों तो अनुन दस्तूंगा कि क्यों इंपोर्टेंट है एदे विच अगर तुसी देखोंगी आपनी पारदी रेंकिंग की आ रही है जी, 107 नंबर रेंक का रहे है सड़ा, 107 नंबर रेंक का रहे है, 2000 बाई दे विच जेडी गलोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट आ रही है, ओधे विच इंडिया दा रेंक की आ रहे है जी, ओधे विच मुकाबले ऐसी होर ज्यादा निच्चे आ तो कि इस रिपोर्ट दे विच की होएगा, एक रिपोर्ट कार्ड समझ सकते हो दूसी, एक रिपोर्ट कार्ड होंदा है, ठीक है, एक रिपोर्ट कार्ड होंदा है, एक रिपोर्ट कार्ड है की है, एक रिपोर्ट कार्ड हैगा क सब तो पहला सानों यह चीज बता हो भी रिपोर्ट कार्ट था मतलब यह है कि जिमें तुसी समझ सकते हूं तो आड़े नंबर आंते हैं ठीक है जो ज्यादा नंबर लेगा ओधी परफॉरमस बहुत ज्यादा वजी है लेकिन एक एस तरीक्या था रिपोर्ट कार्ड है अगर चीज प्रस्पेक्टिव यह है कि पारत इन मनन तो मना क्यों कर रहा है कि इस पारत दा प्रस्पेक्टिव किये अपो जानन दी कोशिश करांगे पहला आपको चीज पढ़ देया जेड़ी ये रिपोर्ट है ग्लोबल हंगर रिपोर्ट दो हजार बाई इन्हों पब्लिश केड़ी संस्था द्वारा किता जांदा है तो ये जेड़ी संस्था है एक कोन है जी ए अपने को लोग दो दे संस्थामा जेड़ी की आयरलेंड दी है किये कौन कंसार्न वर्डवाइड और वैंट हंगर जेड़ी है जर्मन दी संस्थामा ने नों गवर्मेंट और ज्वागनाइजेशन ने ए और्गणाइजेशन की करती है ने जिमेंठ को लोग फाव है यानी फूड अड्ट एंड इन्ना संस्थामा तो की करेगा इन्ना संस्थामा तो डाटा कलेक्ट करके की कर देंदा है पब्लिश कर देंदा है यह जड़े केड़े केड़े पैरापीटर से अभी जिनना दे उपर देख्या जाना है यह चार पैरामेटर में सब तो पहला अंदर नरिश्मेंट चाइल्ड स्टंटिंग चाइलंग वेस्टइंग और चाइल्ड मोरालेटी सब्तों पहले इन समझे दी तुरुरत है कि अंडर न्यूट्रिश्चेमें कि हुना यह चाइल्ड वेस्टिंग 198 और मोराल्टि ठीक है जेड़ा अपना बच्चा है की कहा रहे है कैलूकुलेट बाइदा शेर ओफ दा चिल्डरन अंडर दा एज ओफ दा फाइट ओफ वेट है ठीक है जेड़ा ओधा वेट है एक्चुल दे विच ओधा वेट निगेन हो रहा है दूसरे बच्चेया दे मुकाबले लेकिन पाइट इंक्रीज नहीं हो रही चाइल्ड मॉरालिटी रेट यानि की बच्चा पांच साल दा हो रहे है या फिर एक हो जा बच्चा जेड़ा की आपना दूसरा जणम ही नहीं देख पा रहे है ठीक है यानि की एजड़े रिपोर्ट पब्लिश होई ग्लोबल हंडर इंड जेड़े हे रैंकिंग है इन चारा स्थीतियां देविच इन चारा पैरामेटर देऊ तो जड़ा पारत अपना खरा नहीं उतर है अगर तुसी एशिया दी रिपोर्ट देख रहे हो पूरे एशिया देविच सब्तों जे मालों आप खराब कह सके ता अफगानिस्तान दा र पाकिस्तान है बंगला देश है नेपाल है जिनाधी तह कंडिशन हा बहुत जादा वदिया दसीकि यहने ऐस रिपोर्ट देविच अपने इंडियन गुवर्मेंट ने खी क्या है इंडियन गुवर्मेंट दा कहना एह है क्योंकि एशिया देविच अगर सब तो साउथ दूसरा बार सरकार में क्या है ए रिपोर्ट पी आइबी दे विच पब्लिश किती ही रिपोर्ट कि इंडिया गोर्रमेंट ने एक ता सिरी लंका दा दस्या भी उत्थे दा फाइनेशल क्राइसे चल रहे है उत्थे बुख मरी है गिया है तो तुसी रैंक ओना नू यह दे र बाकी पैरमेटर दे उपर फोकस क्यों निकार रहे है सिरफ चाइल्ड दे उपर ही फोकस करने है चाइल्ड दे उपर ही दूसी कह से जोगी ग्लोबल हंगर रिपोर्ट दे विच पारत नो रेंक देने है इस करके इंडियान गवर्मेंट कह रही है कि साथा इस देदनाल रहे है तो इंडिया गवर्मेंट दे के साथे दे वीचे बहुत सारी हैं होजा कम करने हैं जिरे करके ग्लोबल हंगर रिपोर्ट दे विच आठी रैंकिंग बनिया होने चाहे दी सी लेकिन बहुत खराब दसे गई है जो की है नहीं साथे देश वीच है नहीं दूसरा की है असी SDG गोल जड़े हैंगे ने SDG जड़े गोल हैगे ने उन्हानों असी पूरा करने उन इनना गोल नो असी देख्या है असी पूरा करने उन्हानों याद होने चाहिए ने इदेवस्तिक टार्गेट रख्या गया कि 2023 तक पूरे वर्ड देविच जिनियावी कंट्रीज ने OS SDG गोल नो की करन गिया अचीव करन गिया इस सब तो वड़ी इंस्ट्रक्शन कहलो इस सब तो वड़ा पैरामिटर कहलो सब तो वड़ा डेडलाइन कहलो कि 2023 तक इना कंट्रियां ने पूरे वर्ड दिया ने इस तारा दे इस तारा SDG गोल जड़ी है अचीव करने है जिमें पहला SDG गोल है अपने को लो नो पवर्टी नो पवर्टी गरीब भी नहीं है जीरो हंगियर भुखमरी खतम करांगे ता इस रिपोर्ट दे अकोडिंग तुसी SDG जड़ा गोल है ओस रिपोर्ट ने अकोडिंग तुसी यह अचीव नहीं कर पारें तीजे नमबर ते आंदा है जी गुड़ हैल्थ और वैल बिंग्स हो गया क्वालिटी एड्यूकेशन फोर्थ नमबर ते फिफ्थ नमबर ते जैंडर एक्वालिटी जैंडर एक्वालिटी ते बेचे भी साथा कोई वधिया रहें कि नहीं हारे क्ली क्ली ओणर ऌचिप साथर एक्वाजी दया है जड्यूकेशन उपलड़ है Sustainable Cities and the Communities 12th number Responsible Consumption and the Production 13th, Climate Action 14th, Life Below the Water ठीक है, मतलब Ocean दी गाली भी कर रहे हैं 5th, Life on Land Land दे उपर गाल करांगे 6th, Peace Justice, Strong Institution Establish करांगे 7th, Partnership for गोल्स इस तो इलावा अगर कुछ रिपोर्ट्स तुसी देखोंगे ता ओदे विच पारदी रैंक किया है इन्हों तुसी जज़ कर सकते जेवे कि कुछ important data जो मैं तो डेना शेर कर रहे हैं तुसी देखो, इस सबतों पहला जिस्या होया जी, Reducing Inequality Index 2020 Inequality Index दे विच अगर तुसी गाल कर दे हो इंडिया दी रैंक किनी आ रही है जी यह थे 123 103 नंबर रैंक आ रही है तोप कंट्री केडी है नोर्वे तोप कंट्री नोर्वे है नेक्स दे जी Global Crypto Adoption Index 2002 Crypto Adoption Index दे विच पारदी रैंक फोर्थ नंबर ते है और तोप कंट्री है वियतनाम Human Development Index 2021 कर दे हो ता इंडिया दा रैंक 132 है तोप कौन कर रहे है जी स्वीजर लैंड कर रहे है यानि तुसी देख रहे हो पारदी स्थिती कुछ ठीक नहीं है हैनले पासपोर्ट Index दे पारदी रैंक 87 है तोप कौन कर रहे है जपान कर रहे है ओकला स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स दे विच पारदी रैंक 113 है और तोप कौन कर रहे है नोर्वे कर रहे है एक्सपेट इंसाइडर रेंक आ रही है जी इंडिया दी 36 टोप कर रहे है मेक्सिको देखो मैं तो अंदस्य सिखा गलोबल जैंडर गैप रिपोर्ट एदे विच पारदी रेंक है जी 135 टोप कौन कर रहे है आइसलेंड गलोबल लाइबिलिटी इंडेक्स दे अकोर्डिंग जीड़ा अपने कोलो न्यू दिल्ली है 112 नंबर ते आ रहे है मुंबाई 117 नंबर ते टोप कौन कर रहे है वियना आस्ट्रिया अगर अपने स्किल रिपोर्ट देख दे हैं गलोबल स्किल रिपोर्ट ता इंडिया दी रेंक 68 है टोप कर रहे है स्विजर लेंड वर्ड 37 है टोप कर रहे है डेनमार्क और एंवायरमेंट परफोर्मेंस इंडेक्स 2000 बाई दे विच अपने पारदी रेंक है जी 180 इंडिया दी रेंक की नहीं है 180 और टोप कंट्री कौन है डेनमार्क तो तुसी अकोडिंगली इनना सारे यां रिपोर्ट नों अगर देख रहे हो ता पारदी कोई बहुत अच्छी स्तीती नहीं है इस टैम बहुत अच्छी परफोर्मेंस दे विच नहीं है अगर इसे तरह रिपोर्ट आन गिया 60 जड़ी रैंक है गिर्दी रहेगी ता असी उनना रिपोर्ट नों नकार नहीं सकते इनना रिपोर्ट नों नकार नहीं सक तब पारत नू इनना पैरामीटर्स दे उपर कम करना पएगा। तुसी नकार नहीं सकते हैं ना चिज़ा नू जो कि अगर ए भी चिज़ा चे सुधार आएगा ता बाकी भी हो सकता है। जो ता नू खमिया नजर आ रही हैं तुसी ओना नू धूर करो। लेकिन पारत दा प् तुसी नो जरूर लाइक करें आजे, सब्सक्राइब जरूर करें आजे ठीक है। इससे तरीके दिया है वीडियो से डेली तो डेली बेसिस ते फोटे कोल होना आन गया। ठीक है। सो मिल दे हैं जी। आप अगले सेरीज दे विच मिलांगे ठीक है। अल दी बैस थैंक झाल झाल झाल